Welcome to biology class Kumar Mukesh YouTube channel, आपका अपना फैमिली में स्वागत है दोस्तों। लाइक शेयर सब्सक्राइब और स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर कर दें ताकि सभी इसका लाभ उठा सकें। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। वायु प्रदूषकों का विश्वसनीय संकेतक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों लाइकेस और moss. Next question, motor car से उत्पन्न प्रदूषण जो मानसिक रोग पैदा करता है होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों पीबी। मोटर कार के धुएं से, से मानसिक रोग पैदा करने वाला प्रदूषण सीसा पीबी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कार्बन मोनोऑक्साइड एक प्रदूषक है क्योंकि ये हीमोग्लोबिन से संयोग करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुख्य वायु प्रदूषक है, तो बताइएगा दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सीओ कार्बन मोनोऑक्साइड एक मुख्य वायु प्रदूषक है। यह गैस रक्त में उपस्थित हीमोग्लोबिन से संयुक्त होकर कार्बन कार्बो ऑक्सी, ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनाती है, जिसके कारण रुधिर की ऑक्सीजन को वहन करने की क्षमता कम हो जाती है। लगभग 50% हीमोग्लोबिन कार्बो, कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन में बदल जाता है। तब ऑक्सीजन की कमी से श्वसन क्रिया में अवरोध हो जाता है, जिसे के परिणाम स्वरूप मृत्यु हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुंबई और कोलकाता जैसे शहरों में प्रमुख वायु प्रदूषक हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सी सी ओ और एस ओ टू। प्रदूषण करने वाले गैसें सी ओ और एस ओ टू हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा वायु, वायुमंडलीय प्रदूषक नहीं है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरितगृही ग्रीन हाउस गैसें कहला, कहलाने वाली गैसें हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सात के C F C, C O two, C H four, N O two. Next question, कौन सी गैस पृथ्वी पर हरित गृह प्रभाव में सर्वाधिक योगदान करती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों C O two. Next, carbon dioxide C O two सबसे प्रमुख ग्रीन हाउस गैस है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेट्रोपॉलिटन नगरों के प्रदूषण का मुख्य स्रोत है, तो तो मेट्रोपॉलिटन नगरों के प्रदूषण का मुख्य स्रोत है स्वतः चालित वाहन। मेट्रोपोलिटन नगरों में प्रदूषण का मुख्य स्रोत स्वतः चालित वाहन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी गैस हीमोग्लोबिन से संयोग कर रक्त में एक विषैला पदार्थ बनाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सीओ। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा जैव निम्नीकरणीय है? बताइएगा दोस्तों, ये क्वेश्चन यूपीपीसीएस 2014 में पूछा गया प्रश्न और इसका राइट आंसर हो जाएगा रबर। जैव निम्नीकरणीय वे पदार्थ हैं जो जैविक प्रक्रम द्वारा अपघटित हो जाते हैं। दिए गए विकल्पों में रबर निम्न में से जैव निम्नीकरणीय है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रदूषकों में कौन जैव विघटित है? बताइए दोस्तों, ये क्वेश्चन BSSC 2016 में पूछा गया प्रश्न है और इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वाहित मल। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस वायु प्रदूषण के कारण मनुष्य में तंत्रिका तंत्र संबंधी रोग पैदा होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सीसा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा वायु प्रदूषक मनुष्य में रक्तदाब को बढ़ा देता है और दिल संबंधी रोग पैदा करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों चौदह का कैडमियम। कैडमियम का प्रयोग जल प्रदूषण दूर करने में होता है। इसका प्रयोग वायु बायोफिल्टर के रूप में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोहे की खानों में काम करने वाले मजदूरों में लौह सकित मयता रोग होने का कारण है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सिलिका। नेक्स्ट क्वेश्चन, वायुमंडल में CO2 का निर्माण मुख्यतः हुआ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों जीवों के शोषण से वायुमंडल में CO2 का निर्माण मुख्यतः जीवों के शोषण से हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ताजमहल को क्षति पहुँच रही है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों मथुरा तेल शोधशाला से निकले वायु प्रदूषण से। ये क्वेश्चन Compatative Exam के लिए भी मोस्ट इंपोर्टेंट है दोस्तों और ट्वेल्थ में भी पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कहा जाता है कि ताजमहल मार्बल कैंसर से ग्रस्त है, यह मार्बल कैंसर क्या है? बताइएगा दोस्तों, ये एसएससी 2015 में पूछा गया प्रश्न है और इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों अम्लीय वर्षा जो मार्बल का क्षरण करती है, अम्लीय वर्षा जो मार्बल का क्षरण करती है उसे मार्बल कैंसर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी के वायुमंडल में उपस्थित ओजोन स्तर बताइए दोस्तों, इसका राइट आंसर, इसका राइट आंसर हो जाएगा पराबैंगनी किरणों के प्रवेश को कम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न मीना माता महामारी जिसके कारण उन्नीस सौ पैंसठ में जापान में अनेक लोग मरे थे, पानी में इसके प्रदूषण के कारण हुई। बताइए दोस्तों, ये एसएससी 2012 में पूछा गया प्रश्न और इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों पारद। मीना माता रोग ऐसी मछली खाने से होता है जिसमें अधिक मात्रा में पारा एचजी पाया जाता है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।